तो आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड के मैं इसका चैप्र वान पोर डिजिट नंबर पढ़ने से पहले आपको यह याद करना होगा कि आपने पिछली साल पढ़े होंगे थ्री डिजिट नंबर वो क्या होते हैं तो थ्री डिजिट क्या होती है जिसमें 100 प्लेस होती है एक 10th प्लेस होती है जो नाया हम पढ़ेंगे वह नेक्स्ट आपको यहां पर वैल्यू भी मैं बताऊंगी लेकिन जो पिछले साल में पढ़ेंगा उसमें 100 और 1 जैसे होगी सबसे पहले एक साइस 1.1 दीवी आपके में वह पहले वाले ग्लास के बेस पर दीवी है तो उसमें क्य 23 इसको आपको नंबर्स की Ho Chi । पर तीवे सारे इसवाब नम्मर्स मिलें नम्मर्स में कासे लिखो के पहले आपको चेंज करने सबसे पहले 500 के दीशर लेलो फिर 20 10 को नम्मर्स में चेंज करने 500 के से लिखते हैं 500 प्लस यह 20 20 कैसे होगे आप 2020 प्लस अब 31 प्लेस पर 215 यहां पर 750 की अब देखाट अब है तो सबसे पहले हुए तो 500 अभी टेंट प्लेस पे करते दो लिखें श्टार्ट और दू यहां आएगा फिर यह 1 प्लेस पर आपको कुछ है नि प्लस यह हैं अब को आपका अंसर 523 यह आपका जा गया 523 फिर नेक्स जैसे आपन सेकेंड कोई एक्सांपल देख लेता है जैसे इसको आपको वर्ट में जैज करना तो वर्ट में कैसे चैंज करोगे सबसे पहला इसको कर लो इसमें अपने क्या किया है सबसे पहला अब इसको आप करो वर्ट में 100 को कैसे लिखोगे 100 फिर एटी को कैसे लिखोगे आप इसलिए वर्ट में लिख सकते हों पढ़ेंगे कांटिंग बैक्वर्ड और फॉर्वर्ड बैक्वर्ड और फॉर्वर्ड क्या वहती है अगे की कांटिंग और उसके पिछे की कांटिंग तो काउंटिंग बेकोड और फोरोर मैंने बताय तो मैं अप्र एक्जांपल करके जिठाती हूँ जिसे हम ने लिया 210 अपर 210 का फोरवर्ड गांटिंगी फोरवर्ड मतलब जो आगे हैं मेरे फोरवर्ड आगे मालत मेरे फोरवर्ड कुन होगा च्छो तो क्या आगे क्या आता है 210 क्या आगे 211 212 213 214 215 ऐसे से आगे के काउंटिंग चलती रहती है तो यह थी फारवर्ड गाउंडिंग अब बैकवार्ड गाउंडिंग कैसे लिखा है जिसा हमने यहां पर वापस लिख दिया 210 हमने यहां पर लिखा बैकवार्ड मनतब जो मेरे पीछ ओगा 210 क्या आएगा 209 ऐसे पहले यह state 2107 फिर पहले 206 फिर 105 यह थे बैकवार्ड कांटिंग यह होती है जो इस तरफ बढ़ती और यह इस तरफ बढ़ती कि इन फोरवर्ड मनतब इस तरफ बढ़े की और बैकवार्ड मनतब इस तरफ बढ एंडर च पर प्लेज़े स्कोड गें औरफुक प्लेस्ट कि वैलियो होगी वह आजाएगाक़ आपको पता किसे लगे यह तर्ड नमर पर फर्स डिसिप ले लो पर बात की जी ओ तब यह उगया हंड्रेड यह जाएगा हंड्रेड वैल्ट फिर टूल सेकिंड वैल्ट एक पर जीओ पुट कर दो जाएगा 20 तो नेक्स जो मारा आता है वह है नंबर इन बिट्वीन नंबर बिट्वीन कैसे होगा हम थी नंबर डिजिट से स्टार्ट करेंगे फिर यहां पर यहां पर जैसे हमने कोई बना दी यहां पर 203 अब यहां पर देखो आपको 123 तो सब आती होगी पक्यां पर फिर आप उन को क्या फाइंड करता है जो नंबर इंके बीच में आता है कौन सा नंबर बाकी है टू आपर ले लो और ट्वेंटी अबश्य तो यह पर क्या आएगा 857 तो कि यह होता है नंबर इंपेटीन फिर इंक्रीजिंग ओर में क्या से जमाते हैं इसा आपको दे दिया 10 तो इसमें क्या इंक्रीजिंग ओर्डर हैं तो इसमें क्या इंक्रीजिंग ओर्डर हम त्रीजिट से लेता है फिर्स्ट और हम लेंगे वह है 554 456 अब इसमें आप सबसे पहले छोटे से आपको बड़े की तरफ से माना है सबसे आगे की तरफ एना 100 प्लेस पे वह वाली वाली प्लेस वाली में सबसे छोटी कौन सी है सबसे लिख दो अब आपको यह लगता है 555 तो से मैं तो हम चलते हैं नेक्स विजिट की तरफ एट और नाइं इन दोरह में देखो कौन सी छोटी है एट वाली छोटी है यहां आजागे 554 यहां पे आजागा 593 इस तरह से आपको इंक्रीजिंग ओर्डर फिर इसी तरह से हैं हम इंक्रीजिंग और में चोटे से बड़े की तरह फिक नापढ़ें तो जो नायां पढ़ेंगे 4जिट नंबर 5जीट नंबर के लिए पहले पने इंगा 3जिट नंबर उसके लिए क्या-क्या प्लेस होता थी थी 1 प्लेस 10 प्लेस 100 प्लेस 100 प्लेस होता है अभाआ तो जोज़ेगा जीरो प्लस जीरो नाइं प्लस वन तैन अब यह तो चार नम्मर पर जीरो और प्लेस प्लेस भी लाने पड़ती और वह चोथी प्लेस क्या होती है प्लेश लिखते हैं टी और चोटा है यह और प्लेश हमारी नमर बनती यह यह वां जो है एक तो यह एसे होती है तो सबसे पहले हम दिखते हैं तो होता है वह सबसे स्मालेश नंबर होता है तो सबसे पहले हम एक बोग्स पना लेंगे तो सबसे पहले हम इसमें डालते हैं डालते हैं एक दो तीन चार पांच अच्छे आठ नो अब इसमें नो ही आए बच्चा वाब इदर कि इदर भीजोगे टैन यह पर दस होगा यह पर टैन पूरा और रहेंगे इसमें नो की आने की चगाव की तो नेक्स्ट और टैन होगा वह इदर आ जाएगा लब टैन वन्स मेक अ टैन मेक बन टैन मदलब जिरो वन्स ट्री पोर फाइव सिक्स सेवन एट नाई अब यह बनने दस नमर एड़ किये और जो चोगता नमर हो बना टैन इसमें वन्स प्लेस और टैन्स प्लेस हो जाएगी मदलब टैन वन्स मेकश जो नक्याइब हैं इसआ हैं टैन से करें करते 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 करके हूं रहे सिक्स्टी सेवनेटी 80 90 अब इसे एक दूचीन चलना चाहिए यह में नौबर सेट के पिर जो लास्ट तंबर होगा हंड़र आजाएगा अब सब्सक्राइट तो टैंट होंगे वह एक हंड़र बनाएगे वैसे ही तैन हंड़र जोंगे टैन हंड़र मेक बन थाउजन अब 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 एड़ करके देख लो टैन बार अब उनको हंड़र को प्लस करना है वान टाइंग तू त्री फोर फाइफ सिख्स सेवें एट अब अब तैन हंड़र तो हम चैक करते कि बनाते की नहीं बनाते जीरो यह पर पूरे में जीरो अब इसको एड़ करते हैं तो हमरे पास टैन हंड़र जोंग तो मतलब तैन हंड़र में थाउजन अब हम देखेंगे थाउजन से तो हम अब एक इस पर ऐसे पूट कर सकते हैं तो फिर से मने गपेकस बना लेते हैं थाउजन टीएच अंड़ेट एंस फंस अब हम क्या करेंगे 1000001 यहां पर जीरो ने बनाएंगे थार्ड में जीरो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर बनाएंगे वैसे जागर आपर 20 तो जीरो किछ नहीं पिए घंफर तरो नहीं तो दिए जेसे चलते हैं लास्टमारा नाहें थाउजन दा नाहें था जेट बच गया इसको देन थाउजन तक यहां पर यहां पर यहां पर जगा इन बच गया इसके लिए आप इसको तेन थाउजन तक में नब्स को है कि यह चिंगी हो नौसघ्र को लिखते हैं मैं यह लिखते हैं हिखते हैं ऐसे रिद यका करता है replace दिधित सब्सक्रेंग की नमब्स लिखते हैं रडल किनती है थो है टुस्कियों सबसे पहला दरिकते हैं अब कितने नमबर है नो कि पात कितने नंबर है नहां पर कोई नमबर ही नहीं हम प्लस कर देते हैं तो प्लस कैसे करने सबसे पड़े नहीं नम्र लिए लेक्ट क्रूट होते हैं फिर आपको बता ही यह वाला io यह जिरो के पिछाएगा फिर यह पाइप यहाँ आएगा प्रिण इस नम्मर के पीछे जी तीन जीरोगे दोजार के नोट तो आपने देखा होगा पांसो पचास का नोट है पचास का नोट है तब क्या बोलगे उसको कि दो हजार बांसो पचास तो वैसे टू थाउजंड टू थाउजंड यह आपको पुरा फाइप लिखना है ऐसे फाइप नहीं पुरा यह वाला फाइल फाइफ हंड्रेड फिफ्टी तू थाउजंड फाइफंड फिफ्टी ऐसे हम तूट पूर दिजिन नमर्स को रिखते है उनको हम ऐसे ही कर सकते हैं अब ए तक हमने त्वी डिजिट नम्र में काउंटिंग चर्फोरवड काउंटिंग और बाकवरड हैं लगेशा फटावाट अपने देखा होगा अपनी नहुर्मल कांटिंग का से स्टाइट होती जरो वन तू थी ऐसे तो हम में जब हमेश फौर प्रवार कांटिंग दिखने होती है तो हम सब से पहले लास्ट इस टमर को लेखते हैं तो लास्ट इस नमेट फिर आपने देखा साथ चॉंटटीक चाहां में इसे लिखें होंगे तू तू जसे हमारी फारवर्ड काउंटिंग चलेगी बाऊओध दो पीछे की तरह बाइक आपके ओप्रॉड हम आप्पस यहां ने लेते हैं आप जैसे आगे-का नंबर लेते हैं बाइब तूदाउजनट फोर और हमें बोला कि हमें इसकी बैकवर्ड गॉंट लेगें पिछी की तरफ मुँआ करता हूं जैसे मैं यहां अगे गई मैं पीछे आ रही हूं यह बैकवर्ड हो रहा है तो फोर यह बिसे है फोर कि हम फॉरवर्ड बात करेंगे तो फाइस डेक् डूटाउजन फोर से पहले के आहें गा बून रहेंगा फोटाउजन फोर से पहले के आएगा तो अब साल की बाते हैं तो अब साल के साथ है 2016 आया फिर 17 आया फिर 18 आया फिर 19 आया फिर 20 आया लेकिन जैसे हम पीछे पीछे जाते हैं जिसे 2019, 18, 17, 16 तो ऐसे ही 2004, 2003, 2002, 2001, 2000 तो जो counting आगे के तरफ जाती हो फॉर्ट काउंटिंग होती है और जो counting पीछे के तरफ आती हो बाइकोड काउंटिंग होती है फिर आपके exercise 1.2 में यह दे रखा है कि आपको count करके numbers को और उनको forward counting लिखके उनके आगे की boxes को फिल करना है तो यह homework next question, third question पर आपके यह है कि आपको backward counting लिखके और उसे boxes में फिल करना है तो यह भी आप करना, बॉक्से में फिल करके एक एक number पीछी जाना और आपकी group में send करते है फूर्थ question चाहते है वह next is writing words तो यह मैं आपको बदाते हूं इसमें कैसे लिखते है, सबसे पहले हम लिखते है 3962 लब सब वह लेलो 83962 इसके अगे 3 नमबर है 30-0 लगातो किसी के लास्ट में 30 तो 2000 हो जाता है जिसके बाद 10 होजाता है जिसके बाद 10 होजाता है जिसके बाद जाएगा थीघाऊज़न नाइन हंड्रेड सिक्स्टी इस तरह से लिखने पर की सेंड़ेश्ट पीजिली देखाएगी थी थीज़ीड थीड़ाफ जाएगी थीड़ाफ नाइन फिस्टीट तो फिर जैसे अगर आपको वर्ट से लिखना हो घुड़ से लिखना हो तो आप कै है अब कोश्चन के हैं टू थाउजें टू हंड्रेट तू हंड्रेट टू थाउजेंट को कैसे लिए दो थाउजेंट होता है तो यह तू हंड्रेट और रिच्छण आइगे और दिखा होगा कि 10 की वेल्व नहीं जादी है 10 20 30 40 50 60 70 90 100 लेकर इसमें से कुछ नहीं टारिक एट है तो जहाँ पर 10 की वेल्व नहीं तरफी होती है उसकी जगह पर हम जीरो-जीरो पुट कर देंज में क्या होता है टू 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 प्लेस होती वान टू प्लेस करते हैं तू क्या है ?ब। बंव प्लेस से श्टार्ट होगा टू जबधस्यगे पर 10 में होती हम का प्लेस की आपक्या स्विड़ नहीं होती है। बंख सी आपका आये है तो आपका 50s यह आपका बंगा aности कॹ्ट में पास्तों पर प सैने सेंसल और प्रेसर होता ग्या है संतर होती है जैसा आपको एक number दिया हुआ है उसके just आगे आने वाला number होगा successor और उसके just पीछे आने वाला number होगा प्रीडेसर को आप याद के से रखोगे success success का मतलब क्या होदा है आगे बढ़ना तो successor से आपको याद है जाएगा आगे बढ़ना और successor की होड़ा प्रीडेसर जब आपको पदे successor का आगे बढ़ना हो तो तो मतलब प्रीडेसर का पीछे होगा इससे आपको आपको याद हो जाएगा तो हम देखते है प्रीडेसर निसा हमारा नंबर है फूर अब भूले कि इसका success क्या होगा मैंने का success उसके ज़्च आगे बाल नंबर फोर के आगे क्या था है था क्या था वाइसे ही जैसे हम 3 तिजिट नंबर लेते हैं शब सबसे पढ़े 10 डिजिट नमर 15 15 के ज़श्ट आपके क्या थे 15 16 सब्सक्राइब तो फिटीवन तो इसका सब्सक्राइब जस्त एक नमबर आगे का वह था सब्सक्राइब फॉर फाइफ तो इसका सब्सक्राइब करें तो आपको एगा प्रेटिसर बताना है तो प्रेटिसर क्या होता है तो पहले वाला नमबर वहता है वान टूट थी फॉर थी फॉर तो थ्री के बाद वोता है तो 3 होगा वो इसका प्रेटेसर होगा मतब 3 इसके ज़स्ट बाद आले सेल्यू में क्या होता है यह देखना हम प्लेस वाली लिखेते हैं से पहले जी फंस थेंस हंड्रेट थाउजंद यह होती है प्लेस वाली इसे में लिखेंगे 7777 यह एक नंबर है इस नंबर को हम कैसे सबस्क्राइं सारे नंबर को अलग अलग है जते हैं डिधा प्लेसमें प्लेसमें जिसके अंदर 2डीजंट होती है वो आचा हे 5 जिसमें 3 डेजित होती है प्लेस में और जिसमें चार डिजित होती है वह होता है थाउजन प्लेस में तो सबसे पहले आपको बता होगा इसमें चार जिरो आरा मतभी तो थाउजन है इसमें तो इस वाले प्लेस वाले क्या हुई एसा राइगा प्रेशन देखते हैं नेक्स एजमबल टू थी फाइस नैंट पूछ लिया कि प्लेस वाले बताओ सबसे प्रहेले आप टू थी फाइस एस लिख लो तो के बाद तीन नंबर तीन जिरो पाद दो नंबर दो जिरो पाद एक नंबर एक फेंट लोगे तो मतलब यह क्या हो गया थ्रीघन प्लेस पे आ रहा है यह एक्स-कडेट फॉम में लिखना है इसको पादेट। इस पार्म में लिखना होता है इसको कैसे प्लस में लिखेंगे इसी वाड़ो सेवन थाउजेंड प्लस थी हंड़ेड फ्लस टू हंड़ेड प्लस प्लस जीरो ठीक है अगर यह लिख देंगे यह ऐसा तो यह हमारा बन जाएगा सेवन थी टू जीरो गी थाउजेंड था फ्लेस का एक्स पांडिट फ्लस एक चोटेट फोए बहुत बढ़ा कर दिखना जैसे सेवन अंड्रेड ट्वेंटी था स्था अपने प्लस थी प्लस नाइज़ उसको बढ़ा फोर्म हो गया तो वैसे सेवन थाउजेंड प्लस थी अ मना एक सबाइस को नोए फुर्ट सब्सक्राइब सब्सक्राइबाउब तो आगे आए गा यानि सब्सक्राइब आफ्टर में कंफ्यूज में यहीं तो सब्सक्राइब लिकाल लिए सब यह दे दिया 5623 क्या होगी सबसे ब्लब लिए जीरो टैन अंड्रेड थाउजड आप सब सारी वैल्यों के उपर जितनी भी चार डिजिट की वैल्योंगी गर उसकी उपर आप ऐसे लिए तो आपको आता निसे बताचाल जाएका शींडेड क्या होगी है तो अब लिए न तो आपको बता सकते हों तो बाद भी ये टू की वेल्व क्या भी हंड्रेट ऐसे आप पड़ावट बता सकते हो आपके एक्साइस में यह यह प्लेस वाल्यू इस फाइन करके लिखनी है और जो फिक्र आप्टर है वो लिखना है एक्सब्सी फंटर में भी एसे अपके अगर आपको कुछ ऐसी फंट जाओं एंधी 7000 । इसे नंबर इस नंबर को कैसे लिखेंगे सबसे पहले सारे नंबर्स को लगए लग लगेंगे फिर्ट जीरो एक जीरो है और यह एक सेवन ठीक है अब आपको होता है जिसमें ना कोई जीरो नहीं होते हैं वह आता है प्लेस में जिसमें फिर्ट होती है वह आठा है जिसमें चार यह होता है घृण प्लेस में तो सबसे पहले बिसमें चार भी सब्सक्राइब इसमें 30 आरह मंदब यह तैंस है इस वाले सेवेंट की प्लेस अलवी क्या हुई इसे आएगा पर जाशन देखते हैं नेक्ट इसमेंपल 2359 पूछ लिया कि 3 की प्लेस वाल्य बताओ सबसे प्रहें आप 2359 ऐसे लिख लो तो के बाद तीन नंबर दो जिरो फाइव के बाद एक नंबर 109 अकेल है तो इसका 0 अब उसमें क्या थी का थी की वैलू कुछ ही तो थी कहां रहा है त्री के बाद कितने डिजिट से दो इसमें पूरे में 3 नंबर हो गया तो मतलब यह क् तो 300 मतलब यह कौन से प्लेस प्लेस पे आ रहा है यह एक्सपांडेट फॉर्म में लिखना होता है एक्सपांडेट फॉर्म क्या होती है जैसे सबसे बहुत लो लिख लो इसको हम कैसे प्लस में लिख देंगे इसी गॉर्टो 7000 प्लस 300 प्लस 200 प्लस 0 ठीक है अगर हम यह लिख देंगे यह ऐसा तो यह हमारा बन जाएगा 7320 की 1000 प्लस नाइन तो यह उसको बड़ा फॉर्म हो गया तो यह सी 7000 प्लस 300 प्लस 20 प्लस 0 प्लस फैल्यू फिर नेक्स साब की एक्साइस दिविए 1.3 उसमें सक्सेशर प्रेडेशर लॉट कंशी फॉरफ और बिफोर अफ्टर में उसक्रीजू दैंतर तो फॉ मेस्ट幾ु फैप तो आपको बता चाल जाएगा 600 की क्या होगी 100 तो ऐसे कोई भी डिजित लेखों तो आपको बता सकते हो आपको प्लेस वाल्यूस फाइं करें लिखनी है और जो भी आप्टर आप्टर है एक्सपांडेट फॉर्म में भी ऐसे लिखना है अगर आपको कुछ ऐसी पॉर्म देदी सेवन थाउजन प्लस प्लस ऊसे लिखो एक आप इन सब को ब्लस कर दो सेवन थाउजन फ्रींड थ्रींड फ्लस ट्वेंटी प्लस रिट्व जिरो यहां पर जीरो तु जीरो तू हैगा उस्याइगा यह उसकी हो लाइगी शॉट फॉर्म दियु जर्व अपको इसको और expanded form में करना होता है तो आप इसको 0 0 0 लगा कि आप इसको expanded form में करते हैं एक्से हमारा topic आता है comparing numbers तो numbers को compare कैसे करते है compare number ऐसे होता है कि कौन सी चीज बड़ी है और कौन सी चीज छोटी है इन तरिन दोनों में तुलना करना इसी को हम बोलता है comparing of numbers तो हम वही देखते है comparing number में compare कैसे करते हैं सबसे पहले हम सबसे पहला जो रूल होता है इसे हम नहीं लेले 2008 और 208 अब इन दोनों में compare करना ही कौन सा बढ़ा है और कौन सा छुटा है पहले हम देखेंगे numbers की इसमें कितने 123-4 इसमें कितन फॉर भूसेज है इसमें पहले है तो इसका मतलब फूर बढ़ा हो कि ए बढ़ा हो यह बढ़ा होगा इस साहिं का मतलब होता है कि जिस तरफ इसका और दो तो तुनों बराबर है इसमेंत भेसे सबस्कुल सबसे बराबर है जीड पर चलत है यह 4 है तो 3 पर 4 अलग अलग अब इसमें ऊसे 4 बड़ा है यह वाले Bruce ray लीऑ और长 के तीरह स्मॉल लग टो नेक्स जो है वोमेरा फॉरमेशन ऑंसर बिगर लोग है यह संब सबसे बड़ा नंबर बनाना है बनाते अस्टेसे वह क्या पर एक सबसे हैं इसके बड़ा ऐसे उसे बड़ा नियुक्तम फिन यह सबसें चोटा cela है कि इसमें सबसे लेकिन जब आप इस 0389 तो जब 0 पीछे होता तब इसकी वैल्यू होती जीरो आगे मतलब इसकी वैल्यू नहीं है फिर इका बन जाएगा थी डिजिट नंबर बन जाएगा लेकिन आपको फोर डिजिट चाहिए इसके लिए अपन क्या करेंगे जब भी किसी वैल्यू में 0 हो सब्छा है क्या थे गोड़ा हम सबसे सब्सें क्या क्या कि अगा है तो जीड पूरी फ्याइल्यू है ऊससे बच्छा सबसे सबसे च्छा क्या करते हैं यह जो फस्वरूइं होती है यह बक्रेंगैं ने यहां से यहां से यहां बढ़े हैं अब नेक्ट जो हमारी है वह है इवन और और नमबर्स इवन और और नमबर्स में आपको स्टार्टिंग में बताया था जो भी नमबर टू फोर सिक्स एट और जीरो इन से और होता है वह होता है इवन और जो भी नमबर होता है अat nr 1006 तो यह हो जाएगा हमारा इवन नंबर और अगर लिखा को आपको समझ में होगा फिर एक से 1.4 में इसी के ऊपर साइब कोशन्स करें और उनके फोटो अपने ग्रूप में पेश दें थैंक यू आपको वीडियो पसंद आया का और चैप्टर के अगर बार बार इस प्रैक्टिस करोगे तो आपको चैप्टर भी समझ में आ चाहेगा झाहेगाग तर चैप पस्का कर जापको आपको अपको ऑ्काप़ सबस्द इoshi में डिता प्रैक्टर भी संदद हाज अवादा में खरी अवाद कर दो आ, कह कर दो आपको प के दो और वेसे आपको अगनागर पार भी समयक आस ही आपकोधों मेंगर रचर एक मेंवाद़